मीटिंग होई है उसमें अभी कर्जमुक्ती पे उपर सी टू प्लस 50 के उपर सी टू प्लस 100 गन्ने के उपर और अन्न जैसे डबलू टियो है नरेगा है ये सब बातों के उपर अभी चर्चा बाकी है जब उनकी मन्चा है भी हम आपके सामने कोई परस्ताब रख रहे हैं जो परस्ताब रखा आपके मालूम है वो परस्ताब आ गिया हमने का ठीक है हम नहीं चाते पूरे देशवर में ये बात जाए पि कोई परस्ताब किसान अंदोलन में रखा जा रहा किसान लीडर के समक्ष वो उसके उपर बगार विचार मिमर्च की ये जवाब दे रहे हम फिर अपने दोनों फोर्मों में उसको अच्छी तरह से विचार मिमर्च करके बात करेंगे जहां तक दिल्ली जाने का निर्ना है तो 21 तरीके 11 बजे वो हमारे कारेकरम पिस्पुली डंक से स्टैंड कर रहा है देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा पूरे देश के लिए प्रपोजल आगी अभी इनों इसके उपर हमने विचार मिमर्च करके बात ही फाइनल बता सकेंगे आपको अब दो दिन हैं, दो दिन में यही करेंगे, सरकार भी बोली है. अन्य मांगों के उपर हम भी वर्क करेंगे. तो वो भी वर्क कर लेंगे, हम भी कर लेंगे. देखें ऐसा होता तो हमारा 21 का करकारम ना होता. सरकार कुछ भी कह सकती है हम अपने धंक से कैसे पिस्पुली धंक से लोकतांत्रिक तरीके से किसान मजदूर का अंदोलन लड़ा जाए और उसको 75 सालों में अभी तक कुछ मिला नहीं किस तरह से ले के दिया जाए हम इस पे उपर ध्यान दे रहे हैं मीटिंग होई है उसमें अभी कर्जमुक्ती पे उपर सी टू प्लस 50 के उपर सी टू प्लस 100 गन्ने के उपर और अन जैसे डवलू टियो है नरेगा है ये सब बातों के उपर अभी चर्चा बाकी है जब उनकी मन्चा है भी हम आपके सामने कोई परस्ताब रख रहे हैं जो परस्ताब रखा आपके मालूम है वो परस्ताब आ गिया हमने का ठीक है हम नहीं चाते पूरे देशवर में ये बात जाए पि कोई परस्ताब किसान अंदोलन में रखा जा रहा किसान लीडर के समक् और बगार विचार मिमर्च की ये जवाब दे रहे हम फिर अपने दोनों फोर्मों में उसको अच्छी तरह से विचार मिमर्च करके बात करेंगे जहां तक दिल्ली जाने का निरना है तो 21 तरीके 11 बजे वो हमारे करेकरम पिस्पुली डंक से स्टैंड कर रहा है देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा पूरे देश के लिए प्रपोजल आगी अभी इनो इसके उपर हमने विचार मिर्च करके बात ही फाइनल बता सकेंगे आपको अभी दो दिन है दो दिन में यही करेंगे सरकार भी बोली है पिर अन्य मांगों के उपर हम भी वर्क करेंग तो वो भी वर्क कर लेंगा हम भी कर लेंगा देखिए ऐसा होता तो हमारा 21 का कारिकरम ना होता ठीक है सरकार कुछ भी कह सकती है हम अपने धंक से कैसे पिस्पुली धंक से लोकतांत्रिक तरीके से किसान मजदूर का अंदोलन लड़ा जाए और उसको 75 सालों में अभी तक कुछ मिला नहीं किस तरह से ले के दिया जाए हम इस पे उपर ध्यान दे रहे हैं